हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। कैसे हो आप सभी प्यारे बच्चे? I think सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी जबरदस्त लाजवाब तरीके से कर रहे होंगे। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आपने बाहर एक नोटिफिकेशन देखा और आज के न्यूज़पेपर में आप लोगों ने पढ़ा कि बहुत ही बड़ी न्यूज़ जो आप बच्चों को पढ़नी चाहिए कि जो 89 कॉलेज को INC की मान्यता नहीं है तो हजारों छात्रों को एडमिशन के अंदर खतरा है। तो ये एक न्यू अपडेट तो मैं नहीं कहूँगा, इससे पहले भी आप सभी को पता था। तो इसके रिगार्डिंग मैं आज सारी जानकारी आपसे प्यारे बच्चों को बताने वाला हूँ। क्या एक्चुअली में डियर स्टूडेंट्स अगर आपकी कॉलेज INC से अप्रूव्ड नहीं है, इंडियन Nursing Counselling से अप्रूव्ड नहीं है, तो क्या आप अदर स्टेट में नौकरी नहीं कर सकते? वो कंप्लीट डिटेल एनालिसिस करूंगा। उससे पहले मैं आपसे प्यारे बच्चों को बता दूं कि अपनी एप्लीकेशन पर नवरात्रि ऑफर चल रहा है। ऑफर का कल लास्ट दिन है और सारे कोर्सेज की प्राइस पाँच सौ निन्यानवे रुपये है। आप चाहो तो आज ही Gs Planet Institute की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, उसके अंदर आपको ये कोर्स देखने को मिल जाएंगे। तो आते हैं हम आपके इस अपडेट को हम अच्छे से आज की इस न्यूज़पेपर की इस कटिंग को डिटेल एनालिसिस आपसे प्यारे बच्चों को बताने वाले हैं। ये स्टूडेंट साफ साफ एक लाइन लिखी हुई है, 89 कॉलेज को INC की मान्यता नहीं, इनमें से हजारों छात्रों का एडमिशन पर राजस्थान के बाहर नहीं मिलेगी नौकरी। राजस्थान के बाहर बोले तो कहां नहीं मिलेगी ये समझना। अब सभी को पता है कि राजस्थान के अंदर टोटल नंबर ऑफ कॉलेज, मैं इसका बैकग्राउंड ब्लैक कर देता हूं एक सेकंड। तो डियर स्टूडेंट्स, राजस्थान के अंदर जो टोटल नंबर ऑफ कॉलेज अब 186, शायद 186 ही है ना, देखो यहाँ पर आ जाएगी, नाम लिखा हुआ है कि कितनी कॉलेजों की संख्या है। तो राजस्थान के अंदर बिल्कुल हाँ 186, तो राजस्थान के अंदर अभी तक 186 कॉलेज है, ठीक है। अब इन 186 कॉलेज के अंदर जो 97 कॉलेज है, देखो ये साफ साफ लिख रखा है, INC की सूची में केवल 97 कॉलेज को डाला गया है। तो 97 कॉलेज INC की लिस्ट में है, तो इन वाले बच्चों को तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, जिसमें कुछ गवर्नमेंट कॉलेज भी है और प्राइवेट कॉलेज भी है, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज की संख्या राजस्थान के अंदर नर्सिंग कॉलेजों की संख्या है, टोटल गवर्नमेंट कॉलेजों की संख्या है डियर स्टूडेंट्स 39 है। कितने प्यारे बच्चों? 39 कॉलेज है गवर्नमेंट, लेकिन INC से अप्रूव्ड सारी कॉलेज नहीं है। तो INC से अप्रूव्ड अगर नहीं है तो आपको जॉब कहाँ नहीं मिलेगी, आप ध्यान से सुनना। आपको नॉर्सेट में कोई दिक्कत नहीं आएगी, नॉर्सेट में तो चल जाता है, स्टेट काउंसलिंग का मांग लेता है, ठीक है। बट आप अदर स्टेट नर्सिंग का, जैसे राजस्थान के अंदर सीएचओ का एग्जाम होता है, तो कोई बच्चा यूपी सीएचओ को दे, राजस्थान वाला बच्चा, या एमपी का दे, तो वहां के स्टेट बोर्ड दिक्कत करते हैं, क्योंकि ये साफ साफ लिख रखा है यहाँ पर कि BSc Nursing प्रवेश परीक्षा पास कर कर स्टूडेंट्स क्या करते हैं, हजारों स्टूडेंट्स क्या कर लेते हैं हर साल, मतलब कॉलेजों के अंदर एडमिशन ले लेते हैं, लेकिन उन बच्चों को, आधे बच्चों को तो ये नहीं पता। ये चीज़ एकमात्र ऐसा चैनल था जो शुरुआत से बता रहा था, इसलिए मैं हमेशा INC कॉलेज को इंपॉर्टेंस देता हूँ इंडियन Nursing Counselling से। वो एक्चुअली में ये क्या होता है, अप्रूवल किन को मिलता है, जिन कॉलेजों के अंदर सुविधाएं अच्छी होती हैं, हॉस्टल की सुविधाएं हैं, हॉस्पिटल अच्छे हैं, नर्सिंग स्टाफ अच्छा है और आने वाले समय में जिनका फ्यूचर, तो उनको तो INC मान्यता दे देती है, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, और सारी गवर्नमेंट कॉलेजों को भी अभी भी INC से अप्रूवल नहीं मिला है। तो सर हमने RNC से अप्रूव्ड कॉलेज में एडमिशन ले लिया तो क्या सर हम अदर स्टेट की जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर पाओ? कर सकते हो, लेकिन लास्ट में कुछ ऐसे स्टेट होते हैं जो दिक्कत पैदा करते हैं डियर स्टूडेंट्स। लेकिन नॉर्सेट में इतनी दिक्कत नहीं आती है। नॉर्सेट के अंदर साफ साफ लिखा गया था कि RNC वाला, बाकी और अदर किसी स्टेट Nursing का आप एग्जाम देते हो तो उसमें बहुत बड़ी दिक्कत पैदा हो सकती है। साफ साफ INC के चेयरमैन ने कहा है कि राज्य सरकार खुद आवेदन कर चुकी है और विधि सलाहकार भी इस बारे में लिख चुके हैं कि INC की मान्यता होनी चाहिए, स्टूडेंट्स के भविष्य में देश विदेश में नौकरी मिल सके, इसके लिए कॉलेज के पास INC की मान्यता होनी जरूरी है। और आने आने वाले समय में कुछ नहीं पता INC चेंजमेंट कर दे नॉर्सेट के अंदर कि नहीं हम तो केवल उन बच्चों को लेंगे जिनके INC से मान्यता से अप्रूव्ड कॉलेज है। तो आप सोच समझकर अपना एडमिशन लेना, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। तो इस न्यूज़ का यही था कि INC से अप्रूव्ड कॉलेज होगी तो आपका फ्यूचर सिक्योर है, RNC से होगी तो केवल आप जिस स्टेट से आप कर रहे हो, जैसे राजस्थान से कर रहे हो तो राजस्थान के अंदर सिक्योर है, एमपी से कर रहे हो तो एमपी में, अदर स्टेट Nursing से कर रहे हो तो अदर स्टेट में सिक्योर है, लेकिन INC से अप्रूवल होना जरूरी है प्यारे बच्चों। आप लोग समझ गए, यही आज की न्यूज़ थी। और कोई बच्चा अच्छे से अगले नेक्स्ट ईयर के लिए अच्छे से तैयारी करना चाहे तो डायमंड 2.0 बैच RUHS का रनिंग हो चुका है पाँच सौ निन्यानवे रुपये में, और जिसके अच्छे मार्क्स आए तो वो फर्स्ट ईयर का कोर्स ले सकता है। हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं निन्यानवे उनतीस सात सौ छियासी तीन सौ सतहत्तर। फिर भी किसी बच्चे को कोई ज़्यादा ही प्रॉब्लम आती है, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा, तो जयपुर आ जाओ मेरे पास, यहाँ पर मैं आपको समझा दूंगा, फेस टू फेस मिलकर चले जाओ, क्योंकि आपके साल का भविष्य का जिंदगी का सवाल है प्यारे बच्चों, ठीक है। जिंदगी आपके हाथों में, डिसीजन ऑन your hand, आपको डिसीजन करना है क्या होगा क्या नहीं होगा। तो आज की वीडियो आपको रियली में हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, और कोई डाउट रह जाता है ऑथेंटिक डाउट तो कमेंट जरूर करना, और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर करें ताकि उनके पास ये इन्फॉर्मेशन मिल पाए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद मेरे लाडले बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।